हे दोस्तों, आप देख रहे हैं the tech think YouTube channel और आज हम करने वाले हैं बात Xiaomi की तरफ से हाल फिलहाल में ही लॉन्च किए गए दो न्यू स्मार्टफोन्स के बारे में, जिनका नाम है Redmi Note 7 और Redmi Note 7 Pro। जानेंगे आज की वीडियो में इन दोनों फोनों के बारे में कंप्लीट डिटेल के साथ और साथ ही साथ जानेंगे कि इसके कौन कौन से प्लस पॉइंट्स हैं और कौन कौन से कुछ माइनस पॉइंट्स रह गए हैं। तो वीडियो को बिना स्किप कीजिए लास्ट तक देखिएगा, कीजिएगा आपके चैनल को सब्सक्राइब, साथ में प्रेस कीजिएगा बेल आइकन को। अगर ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। तो आज की वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे दोनों फोनों की स्पेसिफिकेशन और फीचर्स का, उसके बाद बात करेंगे इनके कुछ प्लस पॉइंट्स का और उसके बाद बात करेंगे इसके कुछ माइनस पॉइंट्स के। सबसे पहले बात कर लेते हैं Redmi Note 7 की। तो Redmi Note 7 के पहले जान लेते हैं स्पेसिफिकेशन, जो कि कुछ इस तरह से हैं। इसके अंदर आपको मिलती है 6.3 इंच की full HD plus dot notch display। अगर बात करें फोन के प्रोसेसर की तो वो मिलता है स्नैपड्रैगन का 660, जो कि 2.2 पर क्लॉक्ड है। इसके बाद बात करें फोन के कैमरा सेटअप की तो 12+2 मेगापिक्सल का रियर कैमरा सेटअप मिलता है। अगर फ्रंट कैमरे की बात करें तो वो मिलता है आपको 13 मेगापिक्सल का। अगर बात करें फोन के डिस्प्ले के अंदर गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन की तो वहां पर आपको मिलता है गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन। इसकी बॉडी के अंदर भी गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन आपको मिल जाता है। अगर बात करें फोन के बैटरी की तो वो आपको मिलती है 4000 mAh की बैटरी। अगर बात करें इसके चार्जिंग स्लॉट की तो यहाँ पर आपको टाइप सी का चार्जिंग स्लॉट मिल जाता है। फोन के अंदर 3.5 mm का जैक भी दिया गया है। फोन के वेट और थिकनेस की बात करें तो इसमें वेट मिलता है 185 ग्राम का और थिकनेस मिलती है 8.1 mm की। अब बात करें फ़ोन के वेरिएंट्स की तो इस फ़ोन के आपको दो वेरिएंट मिल जाएंगे, एक मिलेगा 3GB 32GB के साथ और एक मिलेगा 4GB 64GB के साथ। जो 3GB 32GB का वेरिएंट होगा वो मिलेगा आपको 9,999 रुपये का और जो 4GB 64GB variant होगा वो आपको मिलेगा 11,999 रुपये का। अब बात करें इसकी अवेलेबिलिटी की तो ये आपको मिलेगा MI store पर, MI home पर और साथ में साथ फ्लिपकार्ट पर। ये आपको मिलेगा 6 मार्च से। बात करें Redmi Note 7 के प्लस पॉइंट्स की तो प्लस पॉइंट्स के अंदर सबसे पहला प्लस पॉइंट है कि 10,000 के नीचे की रेंज में आपको मिल रहा है स्नैपड्रैगन का 660 प्रोसेसर, जो कि नॉर्मली आपको किसी भी फोन में देखने के लिए नहीं मिलता, जिसकी प्राइस रेंज 10,000 से नीचे आपको मिले। अब बात करें सेकंड टॉपिक की तो वो है इसके अंदर टाइप सी का स्लॉट मिल जाता है। 10,000 के नीचे की रेंज में टाइप सी के स्लॉट्स वाले स्मार्टफोन्स भी मेरे हिसाब से अभी नहीं आए हैं आज की डेट में, लेकिन आने वाले टाइम में आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। नंबर थर्ड टॉपिक की बात करें तो ये फ़ोन क्विक चार्ज 4.0 को भी सपोर्ट करता है और इसके साथ साथ इस फ़ोन के अंदर स्लो मोशन वीडियो कैप्चरिंग का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। अब बात करें इस फ़ोन के माइनस पॉइंट्स की तो माइनस पॉइंट भी इस फ़ोन के अंदर हैं, ये नहीं है कि इस फ़ोन के अंदर सिर्फ प्लस पॉइंट्स हैं। तो माइनस पॉइंट्स की बात करें तो इसके अंदर दो माइनस पॉइंट मुझे लगे फिलहाल। तो नंबर एक कि इस फ़ोन के अंदर आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है, क्योंकि 3GB 32GB वाले वेरिएंट के अंदर अगर हाइब्रिड सिम स्लॉट है तो ये डिसअपॉइंट करने वाली बात है। और नंबर 2 कि इसका जो रियर कैमरा सेटअप है वो है 12+2 मेगापिक्सल का और जिसका एपर्चर भी कोई ज़्यादा अच्छा नहीं है, नॉर्मल एपर्चर है f2.2 का।
ओवरऑल 10,000 की रेंज में मुझे ये स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा लगा। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट स्मार्टफोन की, जिसका नाम है Redmi Note 7 Pro। पहले बात कर लेते हैं इस फोन के स्पेसिफिकेशन की, फिर बात करेंगे इसके प्लस और माइनस पॉइंट्स की। तो स्पेसिफिकेशन में सबसे पहले बात कर लेते हैं फोन के डिस्प्ले की। तो डिस्प्ले आपको मिलती है 6.3 इंच की डॉट not display, जिसका रेजोल्यूशन होगा फुल HD+ का। और अगर बात करें कॉर्नर गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन की, तो वहां पर आपको कॉर्नर गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन आपको मिल जाएगा। फोन में प्रोसेसर मिलता है क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 675, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। ये काम करता है 11 नैनोमीटर की टेक्निक पर। अगर बात करें फ़ोन की बैटरी की, तो यहाँ पर आपको मिलती है 4000 mAh की बैटरी और इसके अंदर भी टाइप सी का पोर्ट आपको मिल जाता है। फ़ोन का रियर कैमरा सेटअप है 48 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल। 48 मेगापिक्सल की खासियत ये है कि इसके अंदर जो सेंसर यूज किया गया है वो है सोनी का IMX 586। अगर बात करें फ्रंट कैमरा सेटअप की, तो वहां पर आपको मिलता है 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, जिसका एपर्चर है f2.0 का। अगर बात करें इस फोन के वेट और थिकनेस की, तो फोन का वेट है 186 ग्राम का और थिकनेस है 8.1 mm की। इस फोन के वेरिएंट्स की बात करें तो वेरिएंट आपको मिल जाएंगे दो, एक मिलेगा 4GB 64GB के साथ और सेकंड मिलेगा 6GB 128GB के साथ। जो 4GB 64GB का वेरिएंट है वो आपको मिलेगा 13,999 रुपये का, और अगर बात करें 6GB 128GB का, तो वो आपको मिलेगा 16,999 रुपये का। अगर बात करें इस फोन की फर्स्ट सेल की, तो वो आपको मिलेगी 13 मार्च को फ्लिपकार्ट पर, MI store पर और MI home पर, वो मिलेगी दिन के 12 बजे। अगर बात करें इस फोन के प्लस पॉइंट्स की, तो प्लस पॉइंट इस फोन के बहुत सारे हैं, जैसा कि इसका रियर कैमरा सेटअप जो कि फ्लैगशिप रेंज का है। अगर बात करें इसके प्रोसेसर की, वो भी काफ़ी अच्छा है, 11 नैनोमीटर की टेक्निक पर काम करता है और गेमिंग के लिए भी ये फ़ोन काफ़ी अच्छा है। अगर बात करें इस फोन की बैटरी की, तो वो भी आपको 4000 mAh मिल जाती है, क्विक चार्ज 4.0 को भी सपोर्ट करता है। इसके साथ साथ इसके डिस्प्ले में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी आपको मिल जाता है। अगर बात करें इसके माइनस पॉइंट की, तो माइनस पॉइंट मुझे वही लगा जो Redmi Note 7 के अंदर लगा, वो ये कि इसके अंदर हाइब्रिड सिम स्लॉट का यूज हुआ है। हालांकि इसका रियर कैमरा सेटअप काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो वो कोई माइनस पॉइंट नहीं है। माइनस पॉइंट इस फोन के अंदर सिर्फ एक है, वो ये कि इसके अंदर हाइब्रिड सिम स्लॉट का यूज किया गया है। तो दोस्तों कमेंट करके मुझे एक बात जरूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है इसका किलर स्मार्टफोन Realme, Honor या Asus की तरफ से पहले कौन लॉन्च करेगा, या यही फोन मिड रेंज सेगमेंट में बाजी मार जाएगा पूरे साल में। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आपको वीडियो कैसी लगी लाइक और डिसलाइक करके अपना फीडबैक दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Thank you so much, have a good day.